Hello traders, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आज क्या क्या ट्रेड मैं फ्री Telegram Group चैनल में दिया हूं, मैं आपको अपडेट दूंगा। अगर आप अभी तक फ्री Telegram Group चैनल पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। कल मैं फिन nifty पे एक analysis दिया था आपको अपने वीडियो में, उसके बाद मैं गया था expiry पे, फिन nifty पे, कि कैसे हम लोगों को काम करना है। आप कल का वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार ये वाला वीडियो भी देख लीजिए, आपको रिकॉल हो जाएगा और analysis भी समझ में आएगी। कल मैं अपडेट दिया था कि मार्केट का प्रीवियस डे क्लोजिंग यहाँ पे है, ठीक है। क्लोजिंग के नीचे कहीं पर भी हमारे ईएमएस को ब्रेक करके रेड कैंडल फॉर्म करेगा तो फॉल करेगा। यहाँ पे क्या फॉर्म हुआ? ग्रीन कैंडल। तो क्या होना चाहिए? फॉल होना चाहिए, रैली, रैली। अभी यहाँ पे क्या हो गया? हो गया रैली। अब इस रैली में स्टॉक इंडेक्स में यहाँ पे एक ब्रेकडाउन है और यहाँ पे एक ब्रेकडाउन है और रिसेंट ब्रेकडाउन यहाँ पे है। यहाँ पे फॉल होना नहीं चाहिए क्योंकि सॉलिड कैंडल क्लोज किया है। यहाँ पे इंडेक्स को फॉल होना था और यहाँ पे इंडेक्स को फॉल होना था। ये क्या किया? जानबूझ के इम्प्रॉपर मार्केट सुबह ओपनिंग कहाँ पे हुआ उसका सपोर्ट लेते हुए टोटल इम्प्रॉपर मार्केट, यहाँ तक तो प्रॉपर था मार्केट, उसके बाद यहाँ पे हो गया इम्प्रॉपर, राइट। जब यहाँ पे फर्स्ट कैंडल का लेवल ब्रेक हुआ तो टाइमिंग देख लो आप 10:32, यहाँ पे मैं क्या दिया 23,450 सीई आज की expiry लेके आप इसमें काम करिए। अभी आप यहाँ पे देखिए 10:30 कहाँ है कैंडल, 9:30, 10:45, ये 10:15 यहाँ पे जैसे ही क्लोज किया मैं ट्रेड प्रोवाइड किया, सपोर्ट लेवल ब्रेक नहीं किया और हम लोगों के पूरे टारगेट यहाँ पे देखने को मिले, ठीक है। अब उसके बाद एंड ऑफ द डे 2:12 को, 2:12 कहाँ है भाई, ये 12:45 है, 13, 12, 2:12 यहाँ पे, यहाँ पे मैं पुट का ट्रेड दिया। उसके बाद थोड़ा ऊपर गया क्योंकि रिजेक्शन था और डायरेक्ट फॉल। अब यहाँ पे आप देखो हमारे हो गए पूरे टारगेट अचीव। मैं कहाँ पे दिया था ट्रेड, कहाँ गया भाई, पी, यहाँ पे देख सकते हो आप पी का ट्रेड, ओके। और आज मैं एक छोटी सी गलती कर दिया, 29 जुलाई डाल दिया, 30 जुलाई होना चाहिए था तो 29 डाल दिया, फिर भी ट्रेड कई लोगों ने लिया है और ट्रेड का प्रॉफिट बुकिंग भी हो चुका। अब कल क्या है, कल bank nifty का expiry है, तो bank nifty के expiry में कल हम लोग कैसे काम करेंगे? सिंपल है कि यहाँ से एक ट्रेंड लाइन आ रहा है, मैं ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा हूँ, ट्रेंड लाइन आ रहा है। आज उसी ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट हुआ मल्टीपल टाइम और फॉल हो गया। अब कल क्या है, कल का क्लोजिंग है bank nifty में यहाँ पे।
ऑलरेडी हमारे 25 EMA, 200 EMA and 25 EMA के नीचे है bank nifty, और strongest support and breakout level है bank nifty में यहाँ पे। कल अगर bank nifty ये वाला लेवल 51,309 का सपोर्ट पकड़ता है तो रैली होगा और 200 EMA भी 25 EMA साथ में ब्रेक होगा। पर अगर आज के क्लोजिंग के नीचे कहीं पर भी bank nifty नीचे के तरफ लेवल ब्रेक करता है तो डायरेक्ट फॉल हम लोगों को देखने को मिलेगा। अब जो भी होगा दोस्तों, मैं कल आपको अपने फ्री Telegram Group चैनल में अपडेट दे दूंगा। मैं फिर से सजेस्ट करता हूँ, जो भी फ्री Telegram Group चैनल में नहीं है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। एंड यहाँ पे ये ब्रेकआउट लेवल है और मैं बार बार सभी को बता रहा हूँ, कल के वीडियो में भी मैं बताया था, ये वाले वीडियो में भी मैं बताया था कि यहाँ पे ये इम्प्रॉपर बाइंग रैली है। जो इम्प्रॉपर बाइंग रैली, ये जो रैली जैसे दिया है उससे भी बुरी तरीके से ब्रेक कर सकता है। कल याद रखना, nifty हो या bank nifty, ये दो लेवल याद रखना, ठीक है। ये लेवल ब्रेक होता है तो प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल का ब्रेकआउट लेवल जो है bank nifty यहाँ पे देखने को मिलेगा और nifty आप लोगों को यहाँ से लेके यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर nifty इतना फॉल कर रहा है, लाइक समझो step by step, step by step fall कर रहा है, तो bank nifty भी आपको क्या छोड़ के जाने वाला नहीं है, यहाँ तक, यहाँ तक भी फॉल दे सकता है। तो मैं फिर से सजेस्ट करता हूँ, कल भी मैं बताया था, मैं मार्केट में कल भी फॉल देख रहा हूँ, पर रिटेस्ट होके रिवर्सल नहीं हुए जैसा फॉल होगा बायर को अट्रैक्ट करने के लिए। तो सजेस्ट करूंगा, जब मैं analysis दूंगा, जो मैं रेगुलर प्री मार्केट analysis देता हूं, मैं आपको बताता हूं प्री मार्केट analysis, इस तरीके से मैं प्री मार्केट analysis देता हूं। ये लेवल्स आप ध्यान से समझना और ये लेवल्स के ऊपर ही काम करने की पूरी की पूरी कोशिश करना दोस्तों। यही था मेरा अपडेट कल के लिए। अगर आपको analysis समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.